हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट Yusuf Jacks और मेरे पास है यहाँ पर Mi 10i और Mi 10i का इस वक्त हम लोग करने वाले हैं चार्जिंग टेस्ट। वैसे तो हमने चार्जिंग टेस्ट की वीडियो बनाई थी जिसमें हमें पता चला था कि 57 टू 58 मिनट्स में फ़ोन 0 से 100% चार्ज हो जाता है। बट सवाल यह है कि एक्चुअली जो बॉक्स पे लिखा हुआ है और चार्जर पे लिखा हुआ है 33 वाट और बताया जा रहा है कि ये 33 वाट का सपोर्ट देता है, तो क्या ये फ़ोन एग्जैक्टली 33 वाट देता है या नहीं देता है, ये हम लोग यहाँ पर टेस्ट करने वाले हैं। इसके लिए मेरे पास है what tester और what tester की मदद से यहाँ पे हम लोग इस चीज को अभी देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे बोर्ड है मेरे पास, बोर्ड पे मैंने यहाँ कनेक्ट कर दिया। जैसा कि आप देख सकते हो इस साइड जो है बोर्ड में सारा डाटा जो है दिखेगा और ये केबल है, केबल को हम फोन में कनेक्ट कर देते हैं। इस समय फोन की बैटरी जो है मैंने एकदम कम कर रखी है, तीन परसेंट बैटरी है जैसा कि आप देख सकते हो। इसलिए कम कर रखी है क्योंकि चार्जिंग का सही स्पीड जो है वो कम वोल्टेज पे ही पता चलेगा, मतलब जब कम बैटरी रहेगा तो ही पता चलेगा। चार्ज में हमने कनेक्ट कर दिया फोन को और आप जैसा कि <clears throat> what tester में देख सकते हो कि अभी 9 वाट, 10 वाट, 11 वाट बढ़ते जा रहा है, घट नहीं रहा है। 12, 13, मतलब 14, ऐसे ऐसे किसी फोन में नहीं हुआ था कि ऐसे मतलब एकदम स्लो मोशन में बढ़ेगा। वो पाँच सेकंड के अंदर में किसी भी फोन में पता चल जाता था कि वॉट क्या जा रहा है, बट यहाँ पे ये बढ़ता ही जा रहा है। तो अगर ये बढ़ रहा है तो हम लोग भी वेट कर लेते हैं, देखते हैं कि 33 वाट तक जाता है कि नहीं जाता है। अभी कंटिन्यूअसली बढ़ रहा है, 19.80 पे चला गया है, 25 वाट शो करने लग गया, 25 वाट से गिर गया, 29 वाट पे गया, 24 वाट गया, 25 वाट गया, 25, 29, 30, 30 तक आया है अभी हाईएस्ट, जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर दिख रहा है सब कुछ। और चार्जिंग का जो है हमें पूरी तरीके से पता चल जाएगा फोन के। तो 30 वाट पे ही फ्लक्चुएट कर रहा है, 30 से अभी 31 नहीं हो रहा है जो देखने को मिल रहा है। देखते हैं कि 33 तक टच होता है कि नहीं होता है। 85 गया है, 86, 87, अठासी, उम्मीद है कि चला जाएगा ये। 33 वाट जाएगा कि नहीं जाएगा वो नहीं पता, बट 31 जरूर हो जाएगा ये अभी तुरंत कुछ ही सेकंड्स में। हालांकि पता नहीं धीरे धीरे क्यों हो रहा है। खैर तब तक हम लोग बाकी चीजें भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर वोल्टेज कितना है, फ्रीक्वेंसी वोल्टेज 233 वोल्ट पे ये चल रहा है, मतलब ये चार्जर 233 वोल्ट की एनर्जी जो है ले रहा है। एम्पेयर एमए की बात करें तो 194 है और वॉट देखो यहाँ पे 31 वॉट तक आ गया है, 31 वॉट से फिर नीचे हो गया, 31 वाट नीचे, 30, 31, 30, 31 फ्लक्चुएट हो रहा है। तो जैसा कि नजर आया 33 वाट तक तो नहीं गया है ये, 31 वाट पे जो है फ्लक्चुएट हो रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं वोल्टेज एम ए, ठीक है, 31 वाट, यानी कि ये 33 वाट पूरा पूरी नहीं जाता है जो हमने अभी देखा, आपके सामने देखा। 33.31 तक गया मैक्सिमम, 31 के बाद फ्लक्चुएट होके फिर से 30 हो गया, 30, 31, 30, 31, तो 33 वाट तो नहीं जाता है भाई, लेकिन चलो एटलीस्ट 31 वाट ही तो गया, ये भी कम नहीं है। चलो एक काम करता हूं, मैं दूसरा केबल लगा के देखता हूं, हो सकता है कि डैश केबल पे ज्यादा स्पीड आ जाए, देख लेते हैं, मे भी फर्क पड़े।
और अगर फ़र्क पड़ता है तो गलत बात है, नहीं पड़ना चाहिए फ़र्क, क्योंकि आउट ऑफ द बॉक्स का केबल देखा जाए तो सबसे अच्छा होता है। क्या है यहाँ पे सीन देख लेते हैं। तो अब हमने डैश केबल से कनेक्ट कर दिया है और फिर से जो है वॉट टेस्टर के अंदर स्पीड धीरे धीरे बढ़ रही है, दस, बारह, दो, नहीं उतना ज़्यादा नहीं जा रहा है। मतलब यह है कि आउट ऑफ द बॉक्स के केबल में ही आपको ज़्यादा स्पीड देखने को मिला था, इसमें तो यार दस वॉट पे ही सिमट गया। ये आपको वो स्पीड नहीं दे पा रहा है जो स्पीड आपको आउट ऑफ द बॉक्स वाला केबल दे रहा था। तो डैश केबल यहाँ पे काम बिल्कुल नहीं करेगा, यहाँ पे आपको इसका बॉक्स वाला केबल ही चाहिए। इसमें जो है हमारा मैक्सिमम स्पीड जो है इकतीस वॉट तक गया था, तैंतीस तक नहीं गया। यहाँ पे आप देख भी सकते हो स्क्रीन पे लिख के आता है, टर्बो चार्जिंग लिख के आता है। यहाँ पे आप देखिए जैसे हम लोग चार्ज में कनेक्ट करेंगे, यहाँ पे देख सकते हो मी टर्बो चार्जिंग। अरे भाई दिखा दो ना ठीक से, हाँ मी टर्बो चार्जिंग, और यहाँ पे 8.6 परसेंट करके इस तरीके से बढ़ रहा है चार्जिंग। तो जब हमने वीडियो शुरू किया था, यानी कि अभी से चार मिनट पहले, उस समय फोन में तीन परसेंट बैटरी था और अभी जो है फोन के अंदर नौ परसेंट बैटरी हो गया। तो ये भी अच्छा है, लेकिन मैक्सिमम सपोर्ट इकतीस वॉट जाता है, तैंतीस वॉट नहीं। इस वीडियो में बस इतना ही, हम मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए have a great day. Video अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, कुछ पूछना है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाइए ताकि आपसे किसी भी वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना हो पाए।